चलिए आज बनाते हैं बहुत ही जादा टेस्टी राजभूग आइस क्रीम जिसे बनाना काफी असान है और यकीन मानिए ये खाने में इतना जादा टेस्टी है कि आपकी घर में सभी को बहुत पैसंद आएगा तो चलिए फटाफट से रेश्पी को स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए हमें कराही में डालना है दूध जो की मैंने एक कप और आधे कप के करीब डाला है और अब हम इसमें टू टेबल स्पून के करीब कौन फ्लोर डाल देंगे और इसके बाद वन बाइट हाट कप के बंदी रहेगा और इसे पहले हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ध्यान रहे कि इसमें एक भी लंप्स नहीं होना चाहिए और मिक्स करने के बाद हम इसमें एड करेंगे चीनी जो की मैंने वन बाइट फोर्थ कप के करीब डाला है आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हो और चीनी डालने के बाद हम गैस का फ्लेम ओन कर देंगे और गैस के फ्लेम को मिडियम रखेंगे और इसे लगतार चलाते वे तब तक मिक्स करेंगे जब तक दूध ना गाढ़ा नहीं हो जाता कुछ इस तरीके का और अब दूध गाढ़ा हो गया है तो हम इस चीनी डाला है क्योंकि मिल्क पाउडर पहले से मीठा होता है और अब हम गैस का फ्लेम मिडियम रखेंगे और इसे लगतार चलाते वे तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि यह गाढ़ा नहीं हो जाता यानि जैसा हम मार्केट से मावा लाते है ना खरीद कर कुछ उस करूंगे कि आप यहां पे इस मावा को ननिस्टिक की पैन में ही बनाए तो जिससे ना बड़ी असानी होगी इससे बनाने में और दस मिनिट बाद अब आप देखेंगे कि यह बिल्कुल मावा जैसा त्यार हो गया है तो हम गैस के फ्लेम को बंद करके इसे निकाल कर अलग रख देंगे आप चाओ तो यहां पे मार्केट का भी मावा जो मिलता है न खोया वो भी यूज कर सकते हो और अब हम एक पैन में डालेंगे ड्राइफ रूट्स मैंने यहां पे काजू बदाम और पिस्ता को कट करके ले लिया और इसे थोड़े दित्तिक सौटे करके अलग रख देंगे और अब हम गर्म दूध में डालेंगे केसर के कुछ धागे और इसे मिक्स करके अलग रख देंगे ताकि केसर अपना कलर छोड़ दे तब तक हम एक बावल में डालेंगे वेपिंग क्रीम जो कि आपको बड़ी असान इसे न केक के सौप पर मिल जाएगी और अब हम इसे अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे स्टेप पिक्स आने तक अगर आपके पास यह बीटर नहीं तो आप हैंड विसकर से भी कर सकते हो लेकिन उसमें टाइम थोड़ा सा ज्यादा लगता है अब यह बहुत ही अच्छी तरीके से बीट हो गया है आप देख सकते हैं तो अब हम क्या करेंगे इसमें एड करेंगे मावा जो की हमने त्यार करके रखा था आप मार्केट का भी मावा यूज कर सकते हैं और अब हमने जो दूद का मिसरन बना के रखा था ना ठीक पेस्ट जैसा वो भी डाल देंगे और यह कंप्लिटली ठंडा है और अब हम डाल देंगे और अब हम इसमें वन भाई हाप टेपल स्पून के करीब इलाइची पाउडर डालेंगे और इन सभी चीजों को एक बार अच्छी तरीके से फिर से बीट कर लेंगे और बीट करने के बाद अब हमने जो ड्राइप रूट्स रखा था ना भून कर वो मैंने थ करेंगे मतलब हम जिस भी बरतन में जहमाने वाले उस बरतन में बेकिंग पेपर डाल देंगे ताकि यह बड़ी असानी से निकल जाए अगर आपके पास यह नहों तो आप इसके बीना भी बना सकते हो इसके बीना भी बड़ी असानी से निकल जाती है और इसके नीचे हम ड फ्रीज कर लेंगे 7-8 गंटे लिए और नाइट के लिए और 7-8 गंटे हो गया है और मैंने इसे निकान लिया है तो अब हम इससे कब खालू और अब हम किनारे से भी कुछ ड्राइफ रूट्स लगा देंगे जो हमने भून के रखा था वही और उपर से रोज पेटल्स डाल देंगे यह बिल्कुल ऑप्सनल है और इसके बाद हम आईस्क्रीम को कट कर लेंगे और अब भी मैं आईस्क्रीम का ही वीडियो एडिट कर रही थी और सामने से ए किजिए आपको बहुत पसंद आएगा बाद